यवतमाल जिले के दिग्रस शहर में स्थित वैभव नगर के घर और दुकान में आग लगने की घटना सामने आई है। मंगलवार 17 मई को घटित हुई घटना में एक लाख से ज्यादा नुकसान का अंदेशा जताया गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार मंगलवार की दोपहर एक बजे वैभव नगर स्थित एक मकान और दुकान में शॉर्ट सर्किट से आग लगने से दुकान और घर की सामग्री जलकर खाक हो गई। टीन से बने इस घर में ही दुकान का सामान रखा हुआ था। वैभव नगर निवासी दिनेश परशुराम आड़े का तीन रूम का टीन का घर है और घर में ही वे पान सेंटर और डेली नीड्स की दुकान चलाते हैं। ऐसे में मंगलवार को दिनेश अपने परिवार के साथ के ऑपरेशन के लिए यवतमाल के एक निजी अस्पताल पहुंचे थे, लेकिन ऑपरेशन का खर्च ज्यादा होने से उन्होंने दिग्रस में ही ऑपरेशन का मन बनाया और वे यवतमाल से दिग्रस की ओर बाइक पर रवाना हो रहे थे। ऐसे में वापसी के दौरान उन्हें उनके पड़ोसियों ने मोबाइल पर संपर्क किया और उन्हें शॉर्ट सर्किट से उनके घर और दुकान को आग लगने की सूचना दी। खबर सुनकर परेशान हाल दिनेश जैसे तैसे घर पहुंचे, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। इसी बीच दमकल विभाग के फायरमैन अश्विन इंगले, सागर शेलके, अब्दुल नासिर, रोहन पवार, आसिफ खान और सहदेव उघड़े ने घटनास्थल पर पहुंचकर बड़ी सतर्कता से और मुस्तैदी दिखाते हुए आग को बुझाया। लेकिन इस घटना में दुकान और मकान में रखा टीवी, कूलर, फ्रिज, अनाज आदि सामग्री सहित कीमती सामान और उपयुक्त दस्तावेज जलकर खाक हो गए। बहरहाल बीते कुछ दिनों से सूरज की गर्मी बेतहाशा बढ़ने से ज्वलनशील पदार्थों और इलेक्ट्रॉनिक वस्तुओं के आग पकड़ने से आग लगने की घटनाएं बढ़ रही है। ऐसे में शहर और परिसर के नागरिकों से अपील है कि वे अपने दुकान और मकान को लेकर सतर्क रहे और सावधानी बरतें। INBCN NEWS के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।